रिपब्लिक डे के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स जो शायद ही आप जानते हो। 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की गई। क्या आप जानते हैं यह 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? पहली बार राष्ट्रीय ध्वज कहां फहरा? रिपब्लिक डे के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स जो शायद ही आप जानते होंगे।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
नमस्कार, मैं कल्पित हरित और आप देख रहे हैं MTTV India. भारत में 26 जनवरी का खास महत्व है। इसी दिन भारत का संविधान लागू हुआ था, यानी देश में कानून के राज की शुरुआत हुई थी। 26 जनवरी को राष्ट्रीय पर्व का दर्जा प्राप्त है। हर साल 26 जनवरी के दिन गणतंत्र दिवस हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं यह 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? पहली बार राष्ट्रीय ध्वज कहां फहराया गया था? तो आइए हम आपको बताते हैं रिपब्लिक डे के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स जो शायद ही आप जानते होंगे। 1946 में कैबिनेट मिशन के द्वारा संविधान सभा का ढांचा तैयार किया गया। इसके बाद संविधान सभा का पहला अधिवेशन हुआ 9 दिसंबर 1946 को। इसके बाद संविधान बनने में 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन लगे। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकृत किया गया, पर इसे लागू करने के लिए दिन चुना गया 26 जनवरी, क्योंकि इस दिन का अपने आप में खास महत्व है। तो आइए जानते हैं इस महत्व को। उन्नीस सौ उनतीस में वायसराय लॉर्ड इरविन ने भारत को औपनिवेशिक दर्जा देने की घोषणा की थी, जिस मांग कई सालों से भारत के नेता कर रहे थे। लॉर्ड इरविन की घोषणा पर इंग्लैंड में तीखी प्रतिक्रिया हुई। वहां के पॉलिटिशियंस, नागरिक भारत को औपनिवेशिक दर्जा देने के पक्ष में नहीं थे। जब तेज बहादुर सप्रू, मोहम्मद अली जिन्ना और महात्मा गांधी औपनिवेशिक दर्जे को लेकर लॉर्ड इरविन से मिले तो वे अपने वादे से मुकर गए और उन्होंने कहा कि हमने भारत को औपनिवेशिक दर्जा देने का कोई वादा नहीं किया है। इस विश्वासघात के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपना रुख बदला और औपनिवेशिक दर्जे के बजाय पूर्ण स्वराज्य की मांग की। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में 750 शब्दों का पूर्ण स्वराज्य की मांग को लेकर एक संकल्प पत्र जारी किया गया, जिसे पारित किया गया और इस अधिवेशन में 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि में रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया गया। साथ ही 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की गई। 26 जनवरी 1930 को देश में छोटी-छोटी सभाएं हुई और पूर्ण स्वराज्य की मांग को लेकर बल दिया गया। इसी कारण जब संविधान लागू करने की बारी आई तो 26 जनवरी का दिन चुना गया, क्योंकि इस दिन देश ने पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया था। आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए MTTV India.